नम्राशार दोसूं, आफ़ शबी का बहुत बहुत स्वाकते आपका जान लेकर ही दम लेगा यहाई एक इंशानüre ज्वाल, ज्यादोसόसं, अब नीज दोस्व, मेरा बात को बिलकुल भी भुरा मत मानियों, ज्यों दोसों, यह आपकी शचाई है क्योंकि दोसूं, हम आप श हाई में लेकर जाने वाला इंशान है कि जो लोग दुसरों को बरवात करने की सोचते हैं वो अपने मक्षद में इस प्रकार अंडि हो जाते हैं कि अपना भी परवाह नहीं करता उनका सब कुछ क्यों न लुड़ जाए लेकिन वह दुश्मन के जान के पिछे पड़े देहते हैं जैं दोसों और यह व्यक्ति भी आपके जुनकाल पर आपके जान के पीछे पड़े हैं तो दोस्तों देर किश बात की आज की वीडियो को अप अंत तक जरूर दिखेगा क्यों दोस्तों इस वीडियो में आपको पहचान भी कराएंगे कि यह इसान कौन है शाथी उपा आपका दाइट होता है उश्वे पहले दोस्तों शरवर्थम जो पी अपने माता पिदाश्री प्रेम करते हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्स में शच्चे इमन से जय माता दिलिख दें माता रानी का शिरवाद आप शभी को प्राप्त होग ज्या दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैल जै श्री दोस्तों वीडियो को एक लाइक जब्किरें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिए जैश्री राम तो आई दोस्तों बात करते हैं कि यह एक इंसान कौन है जो कि आपके जान के पीछे बड़ा है आपको जान स्रिमाना चाहता है दोस्तों आपको बता दें कि पिछले कुशालों से इस राशी के जो लोग है जो आपके जोन में शबसे ज़्यादा परिशान है चाहिए दोस्तों बर्मान में विश्य में कुल जितनी वी राश्या है समस्त राश्यों में से आपकी ही एक राश्य एक लोटा एश्य है जिनके पिछले कुश वर्स बहुत ही ज़्यादा दुखत बीते हैं और शाई दोस्तों बहुती मुशिपितों का शामना भी आपने किये हैं ये शे में दोस्तों आप लोग को बताना चाहेंगी दोस्तों ये श्य में जो आपकी गरहों की बस्तिती है वह दर्शार रही है कि आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोस्तों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोस्तों परंदो दोस्तों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुशुपते आने वाली है इनमें आपके ही गलतियां छूपी हुई दिख रही है जिए दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि दोस्तों आपका नेचर बहुती शिधा होता है बहुती श्रल्शोभाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट नहीं रहता है दोस्तों कभी किशी को लेकर आप बुरा नहीं सोचते नहीं किसी को निचा गिराने के बारे में सोचते हैं और दोस्तों नहीं किसी को पीजी ढखलने के बारे में भी सोचते हैं प्रदू दोस्तों इतने शीदे इतने अच्छी होने की बावजुद भी इस रासी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोसों लोग आपके भोले पन का फाइदा उठा कर अपने जादों में आपको फशा रहे हैं यह कहें दोसों तांतरिक क्रिया में आपको फशा रहे हैं यानि कि दोसों आपको बता दे कुछ लोग अपने बातों से ही कुछ इसे जादू करते हैं कि दोस्तों आप उनके जाल में फंसते जाते हैं जिया दोस्तों और शी के चलते आपके जुनकाल में शंकुर्णों का आपको श्रमना करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जोर्म में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात 12 बजे शे जिया द उनके जाल में फंशने वाले हैं और दोस्तों इस बार कोई बड़ी मुश्वबत आपके शराज सकती है तो दोस्तों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्तों आपके राशी के जो भी जात तक हैं आपको तीन गलतियां बताने वाले हैं जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराएं जिया दोस्तों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जिया दोस्तों चाहें आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे जिया दोस्तों जब आप इनके बारे में जानेंगे तो दोस्तों शरुपर्थम आपकी गलती आती है सबी को अपना शमजने की भूल ज्यादोसों इस राशी के जातक शबी को अपना मनते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखते हैं आप लोग सोचते हैं कि शबी का विकाश एक साथ होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्दगी में मुशिबत आए तो शवी को एक शाथ रह कर जहनने चाहिए ज्या दोसों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपके विप्रित होती है ज्या दोसों आपको बता दें आप हमेशा अपने शाथियों का अपने मित्रों अपने रिस्तेदारों का भला चाहते हैं परिवारों का भला चाहते हैं उनकी मुशिबतों में आप सामिल रहते हैं उनके मुशिबतों को भी आप अपने शर ले लेते हैं प्रतु दोस्तों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फाइदा उठाते हैं 나올 जब भी आपके उपर मुशिबत आती है तो दोस्तों आप देखते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों शब दुम दबाकर आपके पास ये भाग जाते हैं जे दोस्तों गर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो तो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा जे दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रणदु दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्यवतों का शामना अकेले ही करना पड़ा इसलिए दोसों आप इन शबी बातों को गांट बांद कर लग लिजिए कि दोसों बिना किसी को सोचे बिना किसी को समझे उनकी उपर भरोशा और उनकी मदद बिलकुल ही ना करें आज ये ही आप इनको करना बंद कर दे, जियें दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे, अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे, तो दोस्तों आपका दुख आपको ही मिलेगा, किसी और इंशान को नहीं मिलेगा, आपको अपना दुख शोयेंग ही जहलना पड़ेगा किसी और को बिल्कुल भी फरक नहीं फड़ने वाला तो दोस्तों आज श्रे आप अपने की सोचें और दोस्तों आपके दूसरी गलतियां होती है कि दोस्तों जिस भी वेक्ति से मुलकात करते हैं आप जिवन से जुड़े शबसे बड़े महत्पुन बातों को शे परने के लिए आप अपने जिवन से जुड़े कुछ भी महत्पुन बातों को बिल्कुल भी शेयर ना करें कि दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही भले आप शे मिलते हैं लेकिं दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में शंकुर् हद से ज़्यादा भरवशान ना करें क्यों दोस्तों वर्तमान श्मय में पेशा ही सब कुछ है जें दोस्तों बात कड़ भी है लेकिन दोस्तों इस बात पर सचाई भी है जें दोस्तों दोस्तों आपको बता दें कि आज की दौर में पेशों को लेकर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है दोस्तों वहीं दोस्तों करों कि आज की जो इस्तिती है वो आप बता रहे है दोस्तों आज राद 12 बजे शे आपके उपर कुछ लोग तांतरिक किर्याई करने वाले हैं यो कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जूनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको इसे बातों में फशाना चाहते हैं तो दोस्तों इसे व्यक्ति की आप पहचान करें और ढू आपकी जो मुश्युपत है उन्हें बिर्दी होती जाएंगी और दोस्तों आपको इसकी भनक तक नहीं लगेंगी क्यों दोस्तों आप इन्हें सचे मित्र मानते हैं आप एश्य दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए दोस्तों आज करता हूं कि आज का यह विडियो आप श शाद इसी घटनाएं हुई है तो दोस्तों आप मैं कमेंट करके जरू बताईएगा दोस्तों हम आप शबी के शबी कमेंट पढ़ते हैं तो दोस्तों आप कमेंट जरू किजिए